नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पूरे पंवार वंश की। पूरे पंवार वंश को आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन की फॉर्म में पढ़ने वाले हैं और काफ़ी अच्छे से आपका पूरा ये रिवीजन हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने पूरे पंवार वंश को सीक्वेंस वाइज क्वेश्चन की फॉर्म में इसको बनाया है ताकि आपको इसको समझने में, इसका रिवीजन करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। और उससे पहले देखिए, कल हमने बात करी थी कि आज की वीडियो में हम पंवार वंश के साथ गोरखा और अंग्रेज़ों को भी कवर करेंगे, लेकिन अगर मैं उन टॉपिक्स को इसी वीडियो के साथ इंक्लूड करूं तो ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती, तो उनको हम अलग वीडियो में पढ़ेंगे। आज हम पूरे पंवार वंश को इस तरीके से पढ़ेंगे कि आपका यहां से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा और पूरा रिवीजन आपका यहां पे हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, पंवार वंश का संस्थापक कौन था? पंवार वंश का संस्थापक था कनकपाल। इसने पंवार वंश की स्थापना 888 ईस्वी में करी। ये गुजरात धार नगरी से आया था। चांदपुरगढ़ के राजा भानु प्रताप की पुत्री के साथ इसने विवाह किया था। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न है आपका, कनकपाल ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? देखिए, कनकपाल ने जब पंवार वंश की स्थापना करी 888 ईस्वी में, तो इसने राजधानी चांदपुरगढ़ को बनाया था। चांदपुरगढ़ वर्तमान में चमोली में है और यह कौन सी नदी के तट पर है? तो यह आटागाड़ नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, तो यह आपको ध्यान रखना है। कनकपाल को लेकर आपका एक पॉइंट और है, पंवार वंश का आदि पुरुष किसे कहा जाता है? तो पंवार वंश का आदि पुरुष कनकपाल को कहा जाता है। लेकिन यदि आपको राहुल सांकृत्यायन का नाम लेकर पूछा जाए कि राहुल सांकृत्यायन के अनुसार पंवार वंश का आदि पुरुष कौन है, तो वो है अजयपाल। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, किस पंवार शासक ने भिलंग घाटी को राजधानी बनाया था? देखिए, राजधानी परिवर्तित होती रही पंवार काल में, उसको हम आगे बढ़ेंगे कि कब देवलगढ़ गई, कब आपकी श्रीनगर में गई। उससे पहले 24वां एक शासक आया सोनपाल, और इसने अपनी राजधानी चांदपुरगढ़ से हटाकर कहां पर बनाई? भिलंग घाटी में बनाई। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, अजय पाल का पूर्ववर्ती शासक किसे कहा जाता है? अजय पाल का पूर्ववर्ती शासक ये कहा जाता है सोनपाल को। इसको अजय पाल का पूर्ववर्ती क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने खसों को पराजित किया था। किसने? सोनपाल ने। और आगे हम पढ़ेंगे जबकि अजय पाल आएगा, बावन गढ़ों को जीतेगा, तो अजय पाल के द्वारा भी खसों को पराजित किया गया था, तो इसीलिए इसको अजय पाल का पूर्ववर्ती शासक भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अपने नाम से मुद्राएं छापने वाला पहला शासक कौन था? तो देखिए, अपने नाम की मुद्राएं छापने वाला जो पहला शासक था, पंवार शासक, उसका नाम था लखन देव। लखन देव को कहीं पे लक्षण देव भी कहा गया है। ये पंवार वंश का 28वां शासक था और इसकी जो मुद्राएं हैं, इसकी मुद्राएं टिहरी में एक पुराना दरबार संग्रहालय है, वहां पर इसकी मुद्राएं रखी गई हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये जो पुराना दरबार संग्रहालय है टिहरी के अंदर, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण जो सुदर्शन शाह है उसने करवाया था। ठीक है, पुराना दरबार का निर्माण टिहरी में किसने करवाया? सुदर्शन शाह ने। तो ये आपको ध्यान रखनी है। एक और चीज फ्रेंड देखिए, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये वीडियो विशेषकर उनके लिए बनाई गई है, उनके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है जो एक बार पंवार वंश को पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, हमने डिटेल में पंवार वंश को पढ़ा है, अगर आपने उसको नहीं पढ़ा है पहले डिटेल में तो आप पहले उस चीज़ को देखिए, तभी आपका यहाँ पर रिवीजन अच्छे से हो पाएगा। क्योंकि यहाँ पे हम केवल क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं और उन क्वेश्चन से जुड़ी हुई जो बातें हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। तो पहले आपसे यही है, जो पहली बार पंवार वंश को पढ़ रहे हैं वो पहले डिटेल वाली वीडियो को देखें, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा पूरी कहानी के साथ कौन सा राजा कब आया, क्यों आया। ठीक है, जो पहले पढ़ चुके हैं उनके रिवीजन के लिए ये सबसे बेस्ट वीडियो होने वाली है। चलिए आगे चलते हैं। जो आपने यहाँ पे पढ़ा मुद्राएं छापने वाला पहला शासक लखनदेव था। ये शासन कर रहा है भिलंग घाटी में, क्योंकि सोनपाल घाटी में लेके गया है राजधानी। ठीक है, तो भिलंग घाटी का पहला स्वतंत्र शासक किसको कहा जाता है? ये आपके लखनदेव को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, धारसील से मिला अभिलेख किससे संबंधित है? तो देखिए, धारसील से हमें पंवार वंश का एक अभिलेख मिला है, ये अनंतपाल द्वितीय से संबंधित है। क्यों फेमस है? तो राजधानी भिलंग घाटी बनी, इस बात की जानकारी हमें अनंतपाल द्वितीय के धारसील अभिलेख से मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भिलंग घाटी से राजधानी वापस चांदपुरगढ़ कौन लेकर आया था? तो राजधानी भिलंग घाटी से वापस लेकर आया आसल देव। ये पंवार वंश का तैंतीसवां राजा था और जो राजधानी लेकर गया वो पंवार वंश का चौबीसवां राजा था सोनपाल। ठीक है, और आसल देव तैंतीसवां है, ये राजधानी वापस चांदपुरगढ़ में ले आया। नेक्स्ट है, देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर से किसका ताम्रपत्र मिला है? ताम्रपत्र कहीं पर इसको अभिलेख लिख दिया जाता है, ठीक है, तो दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना। रघुनाथ मंदिर से हमें एक चीज मिली है, ठीक है, वो किसकी है? वो है जगतपाल की। यह जो ताम्रपत्र है ये पंवार वंश का प्राचीनतम ताम्रपत्र है। कब का है? तो ये आपके 1455 का है। इस ताम्रपत्र में जगतपाल के लिए रजबार शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, ठीक है, किसका है, कहां से मिला है, कब मिला है। ये जो आपका रघुनाथ मंदिर है देवप्रयाग का, ये आपका द्रविड़ शैली में बना है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, अजयपाल किसका पुत्र था? देखिए, अजयपाल को पंवार वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ठीक है, पंवार वंश का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है? अजयपाल को। अजयपाल पंवार वंश का सैंतीसवां राजा था और छत्तीसवां राजा अजयपाल का पिता कौन था? आनंदपाल द्वितीय। तो ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है आपका, कुमाऊं पर आक्रमण करने वाला पहला पंवार शासक कौन था? कुमाऊं के ऊपर आक्रमण किया पहला पंवार शासक था आपका अजयपाल। देखिए, अजयपाल जब गद्दी पर बैठा, उसके बाद अजयपाल बैठा था गद्दी पे 1490 में। गद्दी पर बैठते ही 1491 में चंदवंश के राजा कीर्ति चंद ने अजयपाल के ऊपर आक्रमण कर दिया और अजयपाल को हरा दिया। इसका बदला लेने के लिए अगले ही साल चौदह में अजयपाल ने कुमाऊं पर आक्रमण करा और इसने कीर्तिचंद को पराजित किया। तो कुमाऊं पर आक्रमण करने वाला पहला पंवार शासक है अजयपाल। अगला प्रश्न है, गढ़वाल के बावन गढ़ों को जीतने वाला पहला शासक कौन था? तो गढ़वाल आपको पता है पुराने टाइम पे बावन गढ़ों में विभाजित था, बावन छोटे छोटे गढ़ थे यहाँ पे, और इन बावन गढ़ों को जीतने वाला शासक था अजयपाल। तो ये आपको ध्यान रखना है, जब इसने इन सभी गढ़ों को जीत लिया था उसी के बाद जो गढ़वाल गढ़पाल शब्द है ये अस्तित्व में आया था। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जिस प्रकार अजयपाल ने बावन गढ़ों को जीतकर एक किया, इसीलिए इसको गढ़वाल का बिस्मार्क भी कहा जाता है। ठीक है, इसकी तुलना बिस्मार्क से की जाती है। जैसे बिस्मार्क ने जर्मनी का एकीकरण किया था, अजयपाल ने पूरे गढ़वाल का एकीकरण किया था। अगला प्रश्न है, अजयपाल द्वारा स्थापित धुली पाथा की वजन कितना होता था? देखिए, अजयपाल ने जो वजन तोलने में उस समय लोग बेईमानी करते थे उसको खत्म करने के लिए एक धूली पाथा शुरू किया, जिसको धर्म पाथा भी कहा जाता था। इसका जो वजन होता था ये दो केजी का होता था। अजयपाल ने चांदपुर गढ़ से अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित करी? तो देखिए, राजधानी चांदपुर गढ़ थी अभी, ठीक है, वापस आसलदेव ले आया था चांदपुर गढ़ में। चांदपुर गढ़ से अब राजधानी चेंज होगी, देवलगढ़ जाएगी 1512 में। क्वेश्चन बनता है, अजयपाल ने किस वर्ष अपनी राजधानी बनाया देवलगढ़ को? 1512 में बनाया और 1517 में अजयपाल ने श्रीनगर को अपनी राजधानी बनाया। तो दोनों बातें आपको याद रखनी है, राजधानी का क्रम याद रखना है। चांदपुर गढ़ से अजयपाल पहले देवलगढ़ ले गया और फिर श्रीनगर में ले गया। अगला प्रश्न है आपका, कफ्फू चौहान से युद्ध। देखिए, अजयपाल जब बावन गढ़ों को जीत रहा था उन्हीं में से एक गढ़ था कफ्फू चौहान का गढ़, जिसे कहा जाता है, जिसका नाम था उप्पुगढ़। उप्पुगढ़ वर्तमान में टिहरी जनपद में आता है और इसको लेकर अजयपाल का काफ़ी ये फेमस युद्ध था, इसको लेकर कफ्फू चौहान को लेकर। तो दो स्टेटमेंट है यहाँ पे, आपको दोनों स्टेटमेंट याद रखने हैं। कफ्फू चौहान में जब कफ्फू चौहान की मृत्यु हुई, अजयपाल के सामने इसकी हत्या की गई, तो उसको बाद अजयपाल ने एक स्टेटमेंट दिया, वीर तुम जीते हम हारे। ये किसने कहा था? ये अजयपाल ने कहा था। किसके लिए कहा था? कफ्फू चौहान के लिए। इसी प्रकार कफ्फू चौहान का भी एक स्टेटमेंट है जो आपको याद रखना है कि मैं पशुओं में शेर की तरह हूं और पक्षियों में गरुड़ की तरह हूं। ये किसने कहा था? ये कफ्फू चौहान ने कहा था। ये कब कहा कफ्फू चौहान ने? तो देखिए, जब अजयपाल के सामने कफ्फू चौहान को पेश किया गया तो अजयपाल ने उसको एक और आखिरी मौका दिया कि तू मेरी अधीनता स्वीकार कर ले। उस समय कफ्फू चौहान ने कहा कि मैं अधीनता स्वीकार नहीं करूंगा, मैं पशुओं में शेर की तरह हूं और पक्षियों में गरुड़ की तरह। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कफ्फू चौहान और उप्पुगढ़ का युद्ध किससे संबंधित है? ये अजयपाल से संबंधित है। कफ्फू चौहान का एक प्रसिद्ध सेनापति है, नाम पूछा जा सकता है, सेनापति का नाम था देबू। किसका सेनापति था? कफ्फू चौहान का।
किस पंवार शासक ने केंद्रीय सेना का निर्माण किया था? तो देखिए केंद्रीय सेना का निर्माण करने वाला शासक था अजयपाल, तो ये आपको ध्यान रखना है। अजयपाल के गुरु का नाम क्या था? तो अजयपाल के गुरु का नाम था सत्यनाथ और इनकी जो समाधि है यह देवलगढ़ में स्थित है। ठीक है, देवलगढ़ अभी वर्तमान में आपके पौड़ी जिले में आता है। ठीक है, तो यह आपको ध्यान रखना है। अजयपाल के गुरु कौन थे? सत्यनाथ थे। इनकी समाधि देवलगढ़ में स्थित है। अजयपाल को गढ़वाल का युधिष्ठिर किसने कहा था? तो अजयपाल को गढ़वाल का जो युधिष्ठिर कहा गया यह कवि भरत के द्वारा कहा गया। तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, गढ़वाल का युधिष्ठिर किसको कहा जाता है? अजयपाल को कहा जाता है। किसने कहा? कवि भरत ने। इसके अलावा अजयपाल को गढ़वाल का अशोक भी कहा जाता है। ठीक है, गढ़वाल का अशोक क्यों कहा जाता है? जिस प्रकार अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है, उसी प्रकार कहा जाता है कि उपगढ़ की विजय के बाद अजयपाल का भी हृदय परिवर्तन हो जाता है। ठीक है, तो इसे गढ़वाल का अशोक भी कहा जाता है। गढ़पाल ऊपर हम पढ़ चुके हैं, गढ़पाल भी इसी को कहा जाता है। ठाकुर सूरवीर सिंह के तांत्रिक विद्या ग्रंथ सांवरी ग्रंथ में अजयपाल को क्या कहा गया है? तो देखिए जो ये सांवरी ग्रंथ है किसकी रचना है? ठाकुर सूरवीर सिंह की। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपको ध्यान रखना है। और इस ग्रंथ में अजयपाल को आदिनाथ कहा गया है, तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अजयपाल को मैंने आपको बताया अजयपाल को बिस्मार्क भी कहा जाता है। इसके अलावा अजयपाल को गढ़वाल का नेपोलियन भी कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि इसने बावन गढ़ों को जीता तो इसकी विजयों के कारण इसे गढ़वाल का नेपोलियन कहा जाता है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अजयपाल अनुयायी था। तो अजयपाल किस पंथ को मानता था, किसका अनुयायी था? तो गोरखनाथ पंथ का अनुयायी था आपका अजयपाल। नेक्स्ट है सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति किसने करी थी? तो सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति अजयपाल के ही द्वारा की गई थी। जो उस समय जात पात व्यवस्था होती थी उसको खत्म करने के लिए अजयपाल के द्वारा सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति करी गई थी। उस समय आप जानते हैं जात पात व्यवस्था काफ़ी ज़्यादा थी। जो ऊंची जाति के लोग थे वो नीची जाति के लोगों का हाथ का खाना नहीं खाते थे। सेना में भी ये बात चलने लगी थी। तो अजयपाल ने फिर एक समूह बनाया सरोला ब्राह्मणों का, जिनका बना हुआ खाना सभी लोग आराम से खाते थे। ठीक है, तो जात पात व्यवस्था को खत्म करने के लिए सरोला ब्राह्मणों का गठन या इनकी नियुक्ति किसने करी? अजयपाल ने। बाद में 1904 में एक सभा भी बनेगी, सरोला सभा, उसका गठन किया गया तारादत्त गैरोला की तरफ से। ठीक है, बलभद्र से पहले शाह की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक कौन था? तो देखिए हम जानते हैं पंवार वंश का पहला शासक जिसने शाह की उपाधि धारण करी वो कौन था? बलभद्र शाह। लेकिन पंवार वंश की जो वंशावली है वहां में एक शासक का उल्लेख मिलता है जिसने शाह की उपाधि धारण करी थी बलभद्र शाह से पहले, तो वो है आपका कल्याण शाह। तो ये आपको ध्यान रखना है कि बलभद्र शाह से पहले शाह की उपाधि का उल्लेख किस शासक में मिलता है? कल्याण शाह में। यह कल्याण शाह अजयपाल का पुत्र था, पंवार वंश का अड़तीसवां राजा था। दापा पर आक्रमण करने वाला पहला पंवार शासक कौन था? दापा यानी कि तिब्बत, और तिब्बत पर आक्रमण करने वाला पहला पंवार शासक था विजयपाल। यह लेकिन जीत नहीं पाया था, यह पराजित हो जाता है, लेकिन आक्रमण करने वाला अगर पहला पूछेगा तो वो विजयपाल था। ठीक है, नेक्स्ट है, किसके काल में अकबर ने गंगा का स्रोत पता करने के लिए एक अन्वेषक दल भेजा था? देखिए कार्यकाल था यहाँ पे सहजपाल का। सहजपाल गद्दी पर बैठा 1547 में और 1575 तक ये गढ़वाल का शासक रहा। ठीक है, पंवार वंश का बयालीसवां राजा था सहजपाल और इसी सहजपाल के शासनकाल में अकबर ने एक अन्वेषक दल को भेजा उत्तराखंड में कि जाओ और पता लगा के आओ गंगा का स्रोत क्या है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है किसके काल में भेजा, सहजपाल के काल में। हालांकि उस दल को सहजपाल ने गंगोत्री तक ना जाने दिया और हरिद्वार में ही उस दल को रोक लिया था। ठीक है, इसीलिए सहजपाल को क्या कहा जाता है? सहजपाल को राजनीतिक चतुर और प्रजा को सुख देने वाला शासक कहा जाता है। प्रश्न बन सकता है किस पंवार शासक को राजनीतिक चतुर कहा जाता है? सहजपाल को। अगला है आपका, किस पंवार राजा ने देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर में घंटी चढ़ाई थी? तो देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर में घंटी लेख मिला है, यानी कि एक घंटी मिली है जिसपे लेख लिखे गए हैं, तो उस घंटी लेख को किसका माना जाता है? वो माना जाता है सहजपाल का। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इस घंटी लेख के अलावा जो आपका रघुनाथ मंदिर है वहां से सहजपाल के पांच अभिलेख भी मिले हैं, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। रघुनाथ मंदिर से पांच अभिलेख किसके मिले हैं? सहजपाल के मिले हैं। अगला प्रश्न है, शाह की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक कौन था? देखिए, शाह की उपाधि धारण करने वाला पहला पंवार शासक था बलभद्र शाह। कहा जाता है कि इसको यह शाह की उपाधि लोधी वंश के शासकों के द्वारा दी गई थी। ठीक है, एग्जैक्ट नाम क्या था शासक का वो क्लियर नहीं है, सिर्फ इतना है कि लोधी वंश का किसी शासक ने इनको शाह की उपाधि दी थी। बलभद्र शाह की अगर मैं बात करूं तो इसका शासनकाल था 1575 से लेकर के 1591 तक। ठीक है, और यह पंवार वंश का तैंतालीसवां शासक था। क्रम पूछा जा सकता है जो महत्वपूर्ण राजा हैं। अगला प्रश्न जो आपका पंवार वंश से बनता है, अकबर के विद्रोहियों को पकड़कर दिल्ली भेजने वाला पंवार शासक कौन था? तो देखिए, अकबर के विद्रोही जिन्होंने अकबर के खिलाफ विद्रोह किया और वो भागकर कहां आ गए? उत्तराखंड की साइड आ गए। उत्तराखंड क्योंकि पहाड़ी राज्य था, वहां पे अकबर की सेना जा नहीं पा रही थी, तो अकबर के उन विद्रोहियों को पकड़ा इसने और दिल्ली में इसने भेज दिया। किसने भेजा? बलभद्र शाह ने। यह आपको पूछा जाता है। ठीक है, और एक और चीज अब आपको यहां से याद रखनी है, जब इसने यहां से विद्रोहियों को पकड़कर अकबर के दरबार में भेजा, इसी के बाद अकबर जो मुगल दरबार है और जो गढ़वाली शासक हैं, इनके बीच राजदूत भेजने की प्रथा शुरू हो जाएगी। तो प्रश्न बनता है, किस पंवार शासक के काल में मुगल दरबार से राजदूत भेजने की प्रथा शुरू हुई? ये हुई बलभद्र शाह के शासन काल में। बलभद्र शाह का उल्लेख अकबरनामा में भी मिलता है। अकबरनामा में बलभद्र शाह का उल्लेख राम शाह या बलराम शाह के नाम से मिलता है। तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, किस युद्ध के बाद बलभद्र शाह ने बहादुर शाह की उपाधि धारण करी थी? तो देखिए बलभद्र शाह ने बहादुर शाह की उपाधि ग्वालदम का युद्ध जो लड़ा गया 1581 में, तो इस युद्ध को जीतने के बाद, इस युद्ध के बाद जो आपका बलभद्र शाह था इसने यहाँ पे बहादुर शाह की उपाधि धारण कर ली थी। ग्वालदम के युद्ध के बारे में हम कुछ पॉइंट को पहले भी पढ़ चुके हैं, कल जब हमने चंद्रवंश को पढ़ा किस ग्वालदम के युद्ध को बधानगढ़ का युद्ध कहा जाता है, बधानगढ़ का युद्ध भी कहा जाता है। इस युद्ध का जो इसका सामना हुआ वह रुद्रचंद के साथ होता है, ठीक है। इस युद्ध को ये किसके साथ लड़ता है? रुद्रचंद के खिलाफ लड़ता है। 1581 में लड़ाई होती है और इसी युद्ध में रुद्रचंद का एक प्रसिद्ध सेनापति था पुरुषोत्तम पंत, वो मारा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, किस पंवार शासक की तुलना भीमसेन से की जाती है? तो कहा जाता है कि जो बलभद्र शाह थे इनमें काफ़ी सारी शक्ति थी, तो इसीलिए इन्हें भीमसेन के बराबर माना जाता था, ठीक है। तो भीमसेन से तुलना किसकी की जाती है? बलभद्र शाह की की जाती है। और ये तुलना किसने करी? तो एक कवि का नाम आता है कवि देवराज, ठीक है। तो कवि देवराज ने बलभद्र शाह की तुलना किससे करी है? महाबली भीम से। तिब्बत पर विजय प्राप्त करने वाला पहला पंवार शासक कौन था? हमने ऊपर बात करी तिब्बत पर आक्रमण करने वाला वो कौन था? विजयचंद। लेकिन अगर पूछेगा तिब्बत पर विजय प्राप्त करने वाला तो ये होगा आपका मानशाह, ठीक है। मानशाह ने तिब्बत के ऊपर आक्रमण किया और इसने वहां का जो शासक था काकवामोर उसको इसने पराजित किया। वहां से ये एक हजार स्वर्ण कलश को लेकर भी आया था। तो प्रश्न बनता है कौन सा पंवार शासक तिब्बत से एक हजार स्वर्ण कलश लेकर आया था? मानशाह लेकर आया था और उन कलशों को इसने गौरीमठ मंदिर में स्थापित कर दिए थे। किस पंवार शासक के काल में लक्ष्मी चंद ने सात असफल आक्रमण किए थे? सीधा क्वेश्चन इस तरीके से बनते हैं, मैंने सभी क्वेश्चनों को यहाँ पर एग्जाम ओरिएंटेड ही बनाया है। तो वह पंवार शासक जिसके शासनकाल में लक्ष्मी चंद ने सात बार असफल आक्रमण किए, यह था आपका मानशाह, ठीक है। कल के वीडियो में हमने बात करी थी कि जो शाम लक्ष्मी चंद था यह शालबुंगा के किले से आक्रमण करता था, सात बार इसने आक्रमण करा, सातों बार यह हारा, आठवीं बार इसने आक्रमण किया, गढ़वाल का सेनापति खतर सिंह को मारा, कुमाऊं में खतड़वा त्यौहार की शुरुआत करी। चलिए, जीतू बगड़वाल किसका सेनापति था या किसके समकालीन था? तो जीतू बगड़वाल जो थे यह मान शाह का समकालीन था, यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मान शाह का दरबारी कवि कौन था? मान शाह का दरबारी कवि था कवि भरत, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, कवि भरत को लेकर प्रश्न बन सकता है। इसी कवि भरत को जहांगीर ने ज्योतिक राय की उपाधि भी दी थी। तो पूछा जाता है कवि भरत को ज्योतिक राय की उपाधि किसने दी थी? जहांगीर ने दी थी। और ये बाद में मान शाह के दरबार में रहता था। इसी ने एक रचना लिखी मानवोदय काव्य। मानवोदय काव्य पंवार वंश का प्राचीनतम स्रोत है, ठीक है। और इसकी रचना कवि भरत ने करी और इसकी भाषा संस्कृत है, ठीक है। चलिए, कालो सिंह भंडारी को स्वर्णिम विजेता की उपाधि किसने दी थी? तो देखिए कालो सिंह भंडारी माधो सिंह भंडारी के पिता थे और इनको स्वर्णिम विजेता की उपाधि मान शाह ने दी थी। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, मुगलों से भेंट करने वाला पहला पंवार शासक कौन था? देखिए मुगलों से भेंट करने वाला जो पहला पंवार शासक था ये था आपका श्याम शाह। राजदूत भेजने की प्रथा तो बलभद्र शाह के शासनकाल में शुरू हो गई थी, लेकिन वो कभी भी अकबर या जहांगीर से नहीं मिला। मुगलों से यानी कि जहांगीर से मिलने वाला पहला पंवार शासक था आपका श्याम शाह। इसकी भेंट आगरा में होती है 1621 में और इसी को श्याम शाह को जहांगीर ने हाथी और घोड़े भी उपहार में दिए थे। तो क्वेश्चन पेपर में बन चुका है कि जहांगीर ने किस पंवार शासक को हाथी घोड़े उपहार में दिए थे? श्याम शाह को दिए थे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान करना है। चलिए, इसी के अलावा एक और पॉइंट है यहाँ पे कि त्रिमल चंद को शरण देने वाला पंवार शासक कौन था? तो त्रिमल चंद को भी शरण दी थी किसने? श्याम शाह ने, ठीक है। तो यह पॉइंट आपको ध्यान रखना है। उस समय कुमाऊं के अंदर पूरी उथल पुथल मची हुई थी और इसीलिए त्रिमल चंद भागकर गढ़वाल आया श्याम शाह की शरण में, इसने इसको शरण दी। और इसीलिए एक और पॉइंट यहाँ पे बनता है, क्योंकि त्रिमल चंद ने यहाँ पे शरण ली है तो इसी के काल में, श्याम शाह के काल में कुमाऊं से एक भी आक्रमण नहीं होता है गढ़वाल के ऊपर। चलिए अगला प्रश्न है, वास्तु शिरोमणि ग्रंथ के रचयिता शंकर देव किसके राजगुरु थे? तो वास्तु शिरोमणि ग्रंथ ये किसका ग्रंथ है? ये है शंकर देव का, और शंकर देव श्याम शाह के राजगुरु थे, ठीक है। गढ़वाल का तुगलक घमंडी राजा या विलासी राजा किसे कहा जाता है? तो गढ़वाल का तुगलक, घमंडी राजा, विलासी राजा ये श्याम शाह को कहा जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने कुमाऊं का तुगलक पढ़ा है, कुमाऊं का तुगलक देवी चंद, ठीक है, गढ़वाल का तुगलक श्याम शाह। जेसुएट पादरी अंतोनियो दे अंद्रादे ये गढ़वाल कब आया था? तो ये जो ये पादरी था ये गढ़वाल आया 1624 में, तो ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। किस पंवार शासक की मृत्यु अलकनंदा में डूबने से हुई थी? तो अलकनंदा नदी में डूबने से मृत्यु हुई थी श्याम शाह की। यह क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि अलकनंदा में या फिर श्याम शाह की मृत्यु कौन सी नदी में डूबने से हुई, ऐसे करके घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है। जब इसकी मृत्यु हुई, इसका दाह संस्कार किया जा रहा था, उस समय एक पादरी, पादरी अजय वेदो वहां पे उपस्थित था, तो आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। और इसके दाह संस्कार में इसकी 60 रानियां इसी के साथ सती हो जाती हैं। तो क्वेश्चन बनता है किस पंवार काल में, किस पंवार शासक के काल में सती प्रथा का उल्लेख मिलता है या सती प्रथा का जानकारी मिलती है? तो श्याम शाह के शासनकाल में मिलती है, क्योंकि जब इसकी मृत्यु हुई, इसका अंतिम संस्कार किया गया, उसी में इसके साथ इसकी 60 रानियां यहाँ पे सती हो गई थी, ठीक है। चलिए अगले चलते हैं, अब महीपति शाह को लेकर कुछ प्रश्न हैं, इनको देखते हैं कौन-कौन से प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। महीपति शाह पंवार वंश का 46वां राजा था, क्रम इसका नहीं पूछा जाएगा क्योंकि जो इंपॉर्टेंट है ज्यादातर आपके एंड के, क्योंकि सुदर्शन शाह का पूछा गया था। इसी प्रकार आपको अजयपाल का याद रखना है, सहजपाल का याद रखना है, ऐसे जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
महिपति शाह द्वारा केशवराय मठ की स्थापना कब की गई? तो महिपति शाह ने केशवराय मठ की स्थापना करी थी और ये करी थी 1625 में, ठीक है, यानी कि श्याम शाह के शासन काल में। महिपति शाह बेसिकली श्याम शाह का चाचा था, ठीक है, क्योंकि श्याम शाह के अपनी कोई संतान नहीं थी तो महिपति शाह उसका चाचा था और उसी के शासनकाल में इसने एक मठ की स्थापना करी, केशवराय मठ। तो ये आपको ध्यान रखना है। महिपति शाह 1631 में गद्दी पर बैठता है 1635 तक। लोधी रिखोला किसका सेनापति था? तो देखिए लोधी रिखोला, लोधी रिखोला को गढ़वाल का रखवाला कहा जाता है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान रखना। गढ़वाल का रखवाला किसे कहा जाता है? लोधी रिखोला को, और ये सेनापति था महिपति शाह का। इसके अलावा महिपति शाह के दो सेनापति और थे, जैसे माधो सिंह भंडारी। माधो सिंह भंडारी को गर्व भंजक कहा जाता है, ठीक है, भंजक याद रखना, गर्व भंजक किसको कहते हैं? माधो सिंह भंडारी को। इसी प्रकार इसका सेनापति था बनवारी दास। तो ये तीनों आपको नाम याद रखने हैं, तीनों आपके महिपति शाह के सेनापति थे। रोटी सूची प्रथा की शुरुआत किसने करी थी? तो देखिए रोटी सूची प्रथा इसकी शुरुआत करी थी महिपति शाह ने। ये प्रथा क्या थी, हम इसको पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं कि रोटी को उस समय शुद्ध नहीं माना जाता था अगर दूसरे लोग उसको बनाएं, ठीक है। तो रोटी बनाने की पूरी एक प्रोसेस थी कि आप जब बनाएंगे तो इस तरीके से बनाएंगे, आपने कौन से कपड़े पहनने कौन से नहीं पहनने, पूरी प्रोसेस थी। तो उस समय रोटी को शुद्ध माना जाता था अगर आपने पूरी प्रोसेस को फॉलो किया। तब इसने रोटी सूची प्रथा निकाली जिसके तहत आप कुछ भी करें बस रोटी बननी चाहिए, वो आपकी शुद्ध मानी जाएगी, ठीक है। तो रोटी सूची प्रथा किसने शुरू करी? महिपति शाह ने। महिपति शाह को महाप्रचंड भुजदंड किसने कहा था? तो महिपति शाह को महाप्रचंड भुजदंड ये कहा था मौला राम ने। प्रश्न बनता है किस पंवार शासक को महाप्रचंड भुजदंड कहा जाता है? तो महिपति शाह को कहा जाता है, मौला राम ने कहा था। महिपति शाह को इसके अलावा गर्वभंजन भी कहा जाता है और इसको ही महिपति शाह को ही अक्खड़ राजा भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है कि मुगल लेखकों के द्वारा किस राजा को अक्खड़ राजा की उपाधि दी गई, ये दी गई महिपति शाह को। अब देखिए इसको अक्खड़ राजा की उपाधि क्यों दी गई। महिपति शाह को शाहजहां ने अपने दरबार में बुलाया, अपने राज्याभिषेक में बुलाया, ये वहां पे नहीं गया। दो तीन बार बुलाया, ये नहीं गया, और तब मुगल लेखकों ने लिखा कि ये कैसा राजा है, ये एक प्रकार का अक्खड़ राजा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका, किस पंवार शासक ने नागा साधुओं की हत्या करवाई थी? तो नागा साधुओं की हत्या करना करवाने वाला पंवार शासक कौन था? तो ये था आपका महिपति शाह। इसके बारे में कहा जाता है कि जब यहाँ पे नागा साधु आए तो उनके हाथों में तलवार वगैरह थी, इसको लगा कि ये युद्ध करने के लिए आ रहे हैं। या फिर ऐसा भी कहा जाता है, दूसरी कहानी ये है कि महिपति शाह अपनी विजयों को लेकर, अपनी विजयों को लेकर ही इसको गर्वभंजन कहा जाता था, ठीक है। और जब ये अपने विजय अभियान से कहीं से लौट रहा था तो उसने देखा कुछ नागा साधु वहां पर थे, उनको देखकर इसके मन में और घमंड आया कि मैं तो किसी को भी यहाँ पे हरा सकता हूँ, और इसने फिर उनकी भी हत्या करवा दी। तो दो प्रकार की कहानियां चलती हैं, तो आपको कहानी पे नहीं जाना है कि क्यों इसकी हत्या करवाई थी, बस इतना ध्यान रखना है नागा साधुओं की इसने हत्या करवाई, उसके बाद इसको अपने पाप का एहसास हुआ, ये ऋषिकेश में गया, भरत मंदिर के, भरत जो मंदिर है वहां पे, वहां पर गया, वहां पर इसने मूर्ति की आंखें भी निकलवा दी। उसके बाद इसको और ज़्यादा अपने पाप का एहसास होने लगा और अंत में इसने कुमाऊं के युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था। ठीक है, कौन से पंवार शासक की मृत्यु कुमाऊं युद्ध में हुई? वो है आपका महिपति शाह। 1635 में युद्ध लड़ा गया कोसी का युद्ध, इसके और त्रिमल चंद के मध्य में, उसी युद्ध में महिपति शाह की मृत्यु होती है। अगला प्रश्न है, पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका कौन थी? देखिए पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका थी रानी कर्णावती। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, रानी कर्णावती महिपति शाह की पत्नी थी और पृथ्वीपति शाह की माता थी। ठीक है, इन्होंने पृथ्वीपति शाह के संरक्षक का कार्य किया 1635 से लेकर के 1640 तक। ठीक है, अगला प्रश्न है, नाक काटी रानी के नाम से जानी जाती है। तो कौन सी रानी है जिसे नाक काटी रानी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है रानी कर्णावती को। देखिए 1635 में जैसे ही महिपति शाह की मृत्यु हुई, शाहजहां को बदला लेने का मौका मिला, क्योंकि महिपति शाह उसके दरबार में नहीं गया था। तो उसी वर्ष शाहजहां ने अपने सेनापति नवाजत खान के नेतृत्व में यहाँ पर मुगल सेना भेज दी। कहा जाता है कि रानी कर्णावती ने उसको गढ़वाल के अंदर आने ही नहीं दिया और उसके जो सेनापति थे, जो उसके सैनिक थे, उनको पकड़कर उनकी नाक कान काट दी। तो इसीलिए इसने इसको क्या कहा जाता है? नाकाटी रानी कहा जाता है। किसको हराया था? नवाजत खान को हराया था। किस रानी की तुलना गोलकुंडा की रानी दुर्गावती से होती है? तो गोलकुंडा की रानी दुर्गावती के साथ तुलना की जाती है रानी कर्णावती की। देहरादून में करणपुर नामक शहर किसने बसाया था? तो देहरादून के अंदर करणपुर नामक जो शहर है इसको भी बसाने का श्रेय रानी कर्णावती को ही जाता है। इसके अलावा इन्होंने देहरादून में जो राजपुर नहर है इसका निर्माण भी रानी कर्णावती ने करवाया था। ठीक है, इसके अलावा देहरादून के नवादा में इन्होंने अपना एक महल भी बनाया था। माधो सिंह भंडारी की मृत्यु किस युद्ध में हुई थी? तो देखिए माधो सिंह भंडारी की मृत्यु कहा जाता है कर्णावती के ही टाइम पे हो गई थी 1640 के आसपास तुमुल के युद्ध में। ठीक है, तो तुमुल के युद्ध में माधो सिंह भंडारी की मृत्यु होती है। यह युद्ध कौन सी नदी के तट पर लड़ा गया? तो यह युद्ध सतलज नदी के तट पर लड़ा गया था। पृथ्वीपति शाह और मानधाता प्रकाश के मध्य में हुई थी। तो देखिए एक संधि होती है पृथ्वीपति शाह और मानधाता प्रकाश के बीच, जिसे कहा जाता है हाटकोटी की संधि। यह संधि 1650 में होती है। प्रश्न बन सकता है हाटकोटी की संधि किस किस के मध्य में हुई या हाटकोटी की संधि कब हुई। ठीक है, पृथ्वीपति शाह ने अपनी द्वितीय राजधानी कहाँ बनाई थी? तो पृथ्वीपति शाह ने अपनी दूसरी राजधानी बनाया था राजगढ़ी को। ठीक है, वर्ष 1655 में शाहजहां ने किसके नेतृत्व में गढ़वाल पर आक्रमण करवाया था? 1655 में शाहजहां ने गढ़वाल के ऊपर दोबारा से आक्रमण करवाया और इस बार आक्रमण का नेतृत्व किया खलीतुल्ला ने। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, 1635 में आया था नवाजत खान, 1655 में आया था खलीतुल्ला। ठीक है, मुगल सुलेमान शिकोह को शरण किसने दी थी? तो मुगल जो शहजादा था सुलेमान शिकोह, सुलेमान शिकोह दारा शिकोह का पुत्र था। ठीक है, दारा शिकोह कौन था? ये शाहजहां का पुत्र था और औरंगजेब का बड़ा भाई था। जब इसका युद्ध होने लगा औरंगजेब के साथ उत्तराधिकार के लिए, तो और जो दारा शिकोह का पुत्र था सुलेमान शिकोह, ये भागकर कहां पे आ गया था? गढ़वाल के शासक पृथ्वीपति शाह के दरबार में आ गया था और इसको शरण दे दी थी। कब दी शरण? सोलह सौ अट्ठावन में।
अगला प्रश्न है, और एक और चीज, जो सुलेमान शिकोह को यहाँ पे आया था तो पृथ्वीपति शाह को औरंगजेब ने कई बार कहा कि इसको हमको दे दो, पृथ्वीपति शाह ने देने से मना करा। आखिर में जो इसका पुत्र था पृथ्वीपति शाह का, मेदिनी शाह, उसने किसी षड्यंत्र के द्वारा जो दारा शिकोह का पुत्र था सुलेमान शिकोह, इसको मुगलों के दरबार में भेज देता है ये, ठीक है। तो मुगल दरबार में सुलेमान शिकोह को कब पेश किया गया? ये पेश किया गया 5 जून 1661 में, ठीक है। सो 5 जून 1661 को सुलेमान शिकोह को औरंगजेब के सामने भेजा गया और कहा जाता है बाद में औरंगजेब ने उसको भी मार दिया था, ठीक है। और इस घटना के बाद पृथ्वीपति शाह ने अपने बेटे मेदिनी शाह को देश निकाला दे दिया था। अगला प्रश्न है, फतेहपति शाह की संरक्षिका कौन थी? फतेहपति शाह की संरक्षिका थी आपकी महारानी कटौची, ठीक है। गढ़वाल का स्वर्ण काल किस पंवार शासक के काल को कहा जाता है? तो गढ़वाल का स्वर्ण काल कहा जाता है फतेहपति शाह के काल को। जैसे कुमाऊं का जो स्वर्ण काल कहा जाता है चंद वंश में, तो वो कहा जाता है जगत चंद को, है ना। उसी प्रकार गढ़वाल का स्वर्ण काल फतेहपति शाह के काल को कहा जाता है। इसके दरबार में नवरत्न रहते थे। तो पूछा जाता है किस पंवार शासक के दरबार में नवरत्न रहते थे? फतेहपति शाह के दरबार में, ठीक है। 1688 में पवांटा के समीप गुरु गोविंद सिंह से भंगाड़ी का युद्ध होता है। तो यहाँ पे उल्लेख मिलता है कि गुरु गोविंद सिंह और फतेहपति शाह के मध्य में पवांटा के निकट भंगाड़ी का युद्ध होता है 1688 में। इस बात की जो जानकारी मिलती है ये हमें गुरु गोविंद सिंह जी की जो जीवनी है विचित्र नाटक, वहाँ से मिलती है, ठीक है, उनकी आत्मकथा से। नेक्स्ट है, गुरु राम राय को तीन गांव दान में दिए थे। तो किसने दिए थे? गुरु राम राय, जो कि आप पे आते हैं, उत्तराखंड के अंदर आते हैं, औरंगजेब का एक पत्र लेकर आते हैं। औरंगजेब को काफ़ी पसंद थे गुरु राम राय, ठीक है। सिख साम्राज्य जब हमने पढ़ा था वहाँ पे हमने इनके बारे में बात करी थी। तो जब ये आए, औरंगजेब का पत्र लेकर आए, तो इनको फतेहपति शाह को तीन गाँव दान में देने पड़े। कौन कौन से थे? खुड़बड़ा, राजपुर और चामासारी। तो ये तीन गाँव फतेहपति शाह ने गुरु राम राय को दिए थे। किस पंवार शासक का घोड़े पर बैठा हुआ चित्र मिलता है? तो घोड़े पर बैठा चित्र मिलता है फतेहपति शाह का, इसीलिए फतेहपति शाह की तुलना शिवाजी के साथ भी की जाती है। अगला प्रश्न है आपके यहाँ पे, अब कुछ यहाँ पे फतेहपति शाह के काल के कुछ प्रमुख ग्रंथ हैं, उनको देख लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनने के चांसेस आपके हो सकते हैं। फतेह शाह एक रचना है, किसने लिखी है? रतन कवि ने। ये रतन कवि को क्षेमराज के नाम से भी जाना जाता है। दूसरी रचना है फतेह प्रकाश। फतेह प्रकाश के रचयिता कौन है? तो फतेह प्रकाश की रचना कवि भूषण के द्वारा की गई। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। फतेह प्रकाश की रचना किसने करी? कवि भूषण ने। और इसी रचना में फतेहपति शाह को सील का सागर कहा गया है, हिंदुओं का रक्षक कहा गया है। ये सारी बातें कवि भूषण ने कही फतेहपति शाह के लिए। इसके अलावा वृत्त विचार है, वृत्त विचार को लिखा है कविराज सुखदेव मिश्रा ने, ठीक है। फतेह शाह यशोवर्मन ये किसने लिखी है? ये रामचंद्र ने लिखी है। रसराज ग्रंथ और वृत्त कौमुदी ये रचना किसकी है? तो ये रचना मतीराम की है। वृत्त कौमुदी को ही छंदसार पिंगल भी कहा जाता है। दोनों रचनाएं किसकी हैं? मतीराम की हैं। और इसी मतीराम ने फतेहपति शाह की तुलना शिवाजी के साथ की थी, ठीक है। तो प्रश्न बनता है।
और आखिरी रचना है फतेह शाह कर्ण, ये किसकी है? तो ये जटाधर या जिसको जटाशंकर भी कहा जाता है, ये इसकी रचना है। चलिए आगे चलते हैं। प्रदीप शाह की संरक्षिका कौन थी? देखिए प्रदीप शाह की जो संरक्षिका थी ये थी रानी कनकदेई, ठीक है। और रानी कनकदेई जब तक प्रदीप शाह के संरक्षिका रही उस पूरे काल को गढ़वाल का ब्लैक पीरियड कहा जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन बन चुका है black period of Garhwal, Garhwal का जो काला काल है वो किसको कहा जाता है? कनकदेई के शासनकाल को कहा जाता है, जब ये प्रदीप शाह की संरक्षिका के रूप में कार्य कर रही थी, ठीक है। एक और चीज आपको याद रखनी है, प्रदीप शाह को लेकर एक प्रश्न पूछा गया था पेपर में कि प्रदीप शाह गद्दी पर कब बैठे थे। तो प्रदीप शाह का जो शासनकाल है ये 1717 में शुरू होता है, 1772 में इनकी मृत्यु होती है। इनका साल पूछा गया था कि ये गद्दी पर क्यों बैठे। साल क्यों पूछा गया था इनका? साल इसीलिए पूछा गया, प्रदीप शाह का ही इसीलिए पूछा गया क्योंकि प्रदीप शाह के पहले के जितने भी पंवार शासक हैं उन सब के जो ईयर्स हैं, जो वहां पे साल दिए गए हैं, उनको लेकर सभी विद्वानों में अलग-अलग मत है। लेकिन प्रदीप शाह को लेकर के कोई भी डाउट नहीं है, सभी का मानना है 1717 में ये गद्दी पर बैठे थे। इसके बाद के जितने भी राजा आएंगे पंवार वंश के अंदर, चाहे वो प्रदीप शाह हो, ललित शाह हो, जयकृत शाह हो, कोई भी हो, उन सब का जो ईयर है वो फिक्स है, तो उन सभी के ईयर आपको याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए, गढ़वाल पर रोहिलों का आक्रमण कब हुआ था? देखिए गढ़वाल के ऊपर भी रोहिलों ने आक्रमण किया था। यह आक्रमण सत्रह सौ सत्तावन में किया गया था, ठीक है। और इन्होंने दून के कुछ क्षेत्र में अपना अधिकार कर लेते हैं रोहिले, और ये अधिकार 1770 तक बनाया रहता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है गढ़वाल पे रोहिल्ला आक्रमण, क्योंकि पेपर में एक बार पूछा गया कुमाऊं के ऊपर रोहिल्ला आक्रमण कब हुआ था, तो ये होता है 1743 में। कुमाऊं पे रोहिल्ला आक्रमण हुआ सत्रह सौ तैंतालीस चवालीस में, और वहां पे प्रदीप शाह ने मदद करी थी कल्याण चंद की। इसी प्रकार गढ़वाल के ऊपर आक्रमण हुआ सत्रह सौ सत्तावन में। श्रीनगर का मंगलेश्वर मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? श्रीनगर में एक मंदिर है मंगलेश्वर मंदिर, और इसका निर्माण करवाया चंद्रमणि डंगवाल ने। चंद्रमणि डंगवाल क्यों प्रसिद्ध है? तो प्रदीप शाह का ये मंत्री था, ठीक है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है चंद्रमणि डंगवाल कौन है, ये है प्रदीप शाह के मंत्री थे। चलिए अगला है रामायण प्रदीप की रचना किसने की थी? देखिए रामायण प्रदीप की रचना प्रदीप शाह के शासनकाल में मेधाकर शर्मा के द्वारा की गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। रामायण प्रदीप की रचना किसने करी? मेधाकर शर्मा ने। इस ग्रंथ के अंदर किस पंवार शासक की यहाँ पे तारीफें की गई हैं, पूछा जा सकता है, ठीक है। प्रदीप शाह की तो होगी होगी, लेकिन इसके अंदर सहजपाल की तारीफ भी की गई है। मुद्रा मोनाशाही तिमसा किस पंवार शासक से संबंधित है? तो ये जो मुद्रा है आपकी मोनाशाही तिमसा, ये किस पंवार शासक से संबंधित है? प्रदीप शाह से ही संबंधित है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ललित शाह को कुमाऊं पर आक्रमण का आमंत्रण किसने दिया था? तो ललित शाह को कुमाऊं पर आक्रमण करने के लिए किसने कहा था? हर्षदेव जोशी ने कहा था, ठीक है।
किस युद्ध में ललित शाह ने मोहन चंद को पराजित किया? तो ललित शाह ने मोहन चंद को बगवाली पोखर के युद्ध में पराजित कर दिया था, ठीक है। हर्षवर्धन ने इसको निमंत्रण किया कि आप आइए गढ़वा कुमाऊं के ऊपर आक्रमण कीजिए, इसने आक्रमण किया। सत्रह सौ उन्यासी में बगवाली पोखर का युद्ध हुआ, मोहन चंद को पराजित किया, अपने बेटे प्रद्युमन चंद को, प्रद्युमन शाह को प्रद्युमन चंद के नाम से कुमाऊं की गद्दी पर बैठा दिया, दीपचंद का दत्तक पुत्र बनाकर, ठीक है। ललित शाह के चार पुत्र थे। चार पुत्रों में सबसे बड़ा पुत्र था जयकृत शाह, ये गढ़वाल के शासक बनेंगे। प्रद्युमन शाह कुमाऊं की गद्दी पर बैठे हुए हैं। पराक्रम शाह लगातार षड्यंत्र करेंगे और इन्हीं को गढ़वाल का या पंवार वंश का चरित्रहीन राजकुमार कहा जाता है। चौथे बचे प्रीतम शाह। जब यहाँ पे गोरखा शासन होता है तो गोरखे इनको अपने साथ नेपाल ले जाते हैं, ये वापस आते हैं जब यहाँ पे सुदर्शन शाह आते हैं टिहरी में, और उसके बाद प्रीतम शाह ही वो व्यक्ति हैं जो मौलाराम से चित्रकला सीखने के लिए टिहरी से श्रीनगर जाते थे। तो चारों के बारे में प्रश्न बनते हैं, उनको हमने यहाँ पे देखा। चलिए अब बात करेंगे जयकृत शाह की। जयकृत शाह पंवार वंश का तिरपनवां शासक था और 1780 में यह गद्दी पर बैठा 1786 तक। 1780 में जब ललित शाह प्रद्युमन चंद को गद्दी पर बैठाकर वापस गढ़वाल आ रहे थे तो रास्ते में ही दुल्ली नामक एक जगह पड़ी, दुल्ली नामक जगह, तो दुल्ली में इनकी मृत्यु हो गई मलेरिया से, पूछा जाता है, ठीक है। तो ललित शाह की मृत्यु मलेरिया से हो गई और अगले साल 1780 में गद्दी पर बैठे जयकृत शाह। जयकृत शाह के समकालीन कुमाऊं का शासक कौन था? तो जयकृत शाह के जो समकालीन कुमाऊं का शासक था वो था इनका सौतेला भाई प्रद्युमन चंद, ठीक है। किस पंवार शासक ने सिख आक्रमण से बचने के लिए राखी नामक कर देना शुरू किया? तो राखी नामक टैक्स सिखों को दिया जाता था जयकृत शाह की तरफ से, इसलिए दिया जाता था ताकि सिख इसके ऊपर आक्रमण ना करें। मौलाराम को साठ गांव दान में किसने दिए थे? तो मौलाराम को साठ गांव दान में दिए थे जयकृत शाह ने। जोशियानी कांड किसके समय में होता है? तो जोशियानी कांड ये सत्रह सौ पचासी में हुआ और ये हुआ जयकृत शाह के समय में। जोशियानी कांड था क्या? तो देखिए जोशियानी कांड सत्रह सौ पचासी में हर्षदेव जोशी ने देवलगढ़ के ऊपर और श्रीनगर के ऊपर यहाँ पे आक्रमण कर दिया था और बहुत ज़्यादा यहाँ पे उसने लूट मचाई थी, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों को इसने मारा था और उसी कांड को जोशियानी कांड कहा जाता है। तो जोशियानी कांड सत्रह सौ पचासी में हुआ जयकृत शाह के शासन काल में। जयकृत शाह की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो जयकृत शाह जब काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए थे क्योंकि एक तरफ से उनके ऊपर सिख आक्रमण करे जा रहे थे, ठीक है, उनको उन्होंने राखी नामक टैक्स देना शुरू कर दिया। दूसरी साइड से प्रद्युमन चंद और उसका जो उस समय प्रधानमंत्री था हर्षदेव जोशी, वो लगातार उधर से प्रेशर बनाए जा रहे थे और इधर से जो इनका तीसरा भाई था पराक्रम शाह, वो भी लगातार षड्यंत्र करे जा रहा था। तो परेशान होकर जयकृत शाह गए रघुनाथ मंदिर में देवप्रयाग के और वहां पे इन्होंने आत्महत्या कर ली, ठीक है। तो पूछा जाता है जयकृत शाह की मृत्यु कहाँ पे हुई या किस पंवार शासक ने रघुनाथ मंदिर के अंदर आत्महत्या करी? जयकृत शाह। गढ़वाल और कुमाऊं दोनों जगह शासन करने वाला एकमात्र शासक कौन था? तो गढ़वाल और कुमाऊं दोनों में शासन किया था प्रद्युमन शाह ने। पहले ये कुमाऊं गद्दी पर बैठे हुए थे, जैसे ही जयकृत शाह की मृत्यु होती है सत्रह सौ छियासी में ये वापस आ जाते हैं गढ़वाल के अंदर, ठीक है।
पंवार वंश का चरित्रहीन राजकुमार किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है पराक्रम शाह को, ठीक है। प्रद्युमन शाह और गोरखों के मध्य लंगूरगढ़ की संधि कब हुई थी? तो जो जो लंगूरगढ़ की संधि थी ये प्रद्युमन शाह और गोरखाओं के मध्य में होती है सत्रह सौ इक्यानवे में। देखिए हुआ क्या, सत्रह सौ नब्बे में गोरखों ने कुमाऊं पर आक्रमण किया, कुमाऊं को अपने अधिकार में कर दिया। अगले ही साल इन्होंने गढ़वाल के ऊपर भी आक्रमण किया, लेकिन प्रद्युमन शाह और गोरखाओं के बीच एक संधि की गई, लंगूरगढ़ की संधि, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, प्रद्युमन शाह के शासनकाल में किस वर्ष भीषण अकाल पड़ा था? तो भीषण अकाल पड़ा सत्रह सौ पचानवे में, और इसी घटना को, ये जो अकाल पड़ा था उस समय, इसे ही इक्यावनी बावनी के नाम से भी जाना जाता है। तो प्रश्न बनता है, इक्यावनी बावनी नामक की जो घटना थी, अकाल था, ये किसके काल में पड़ा? प्रद्युमन शाह के काल में सत्रह सौ पचानवे में। प्रद्युमन शाह गोरखों से लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए। कब हुए थे प्राप्त? तो प्रद्युमन शाह गोरखाओं से लड़ते हुए शहीद हुए खुड़बड़ा के युद्ध में 14 मई 1804 को यह युद्ध लड़ा गया था। खुड़बड़ा का युद्ध वर्तमान में देहरादून में स्थित है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, गोरखाओं ने यहाँ पे आक्रमण किया था और वहां पे वो लड़ते लड़ते यहाँ पे शहीद हुए थे। टिहरी रियासत की स्थापना कब की गई? अब देखिए यहाँ पे प्रद्युमन शाह की मृत्यु हो गई, उसके बाद गोरखाओं का शासन रहेगा, उसे हम अलग वीडियो में पढ़ेंगे उनका पूरे शासन को, ठीक है। अब हम सीधा चलते हैं टिहरी रियासत में। टिहरी रियासत में स्थापना की, टिहरी रियासत की स्थापना करी सुदर्शन शाह ने 28 दिसंबर 1815 को, ठीक है। तो आपको डेट सहित याद रखना है। ये जो स्थापना दिवस था टिहरी रियासत का, इसे रेस्टोरेशन डे के रूप में मनाया जाता है। टिहरी के राजा के रूप में सुदर्शन शाह को मान्यता कब दी गई? तो ये दी गई 4 मार्च 1820 को, यानी कि पांच वर्षों के बाद। मान्यता देने का अर्थ यह है कि अंग्रेज सरकार ने यहाँ पे ऑफिशियली मान लिया कि टिहरी जो रियासत है इसके ऊपर अधिकार है सुदर्शन शाह का, इसके बाद अधिकार होगा सुदर्शन शाह के पुत्रों का। तो ये कब मान लिया गया ऑफिशियली रूप से? ये 1820 में माना गया 4 मार्च को। सुदर्शन शाह ने टिहरी का पहला भूमि बंदोबस्त कब करवाया था? टिहरी रियासत का जो पहला भूमि बंदोबस्त करवाया था ये सुदर्शन शाह ने करवाया, 1823 में यह भूमि बंदोबस्त करवाया गया था। अगर मैं टिहरी में हुए भूमि बंदोबस्तों की बात करूं तो टिहरी में टोटल पांच भूमि बंदोबस्त होते हैं। पहला भूमि बंदोबस्त सुदर्शन शाह ने 1823 में करवाया, दूसरा भूमि बंदोबस्त भवानी शाह ने 1860 में करवाया, तीसरा भूमि बंदोबस्त जो था यह 1873 में प्रताप शाह के द्वारा करवाया गया। जो चौथा भूमि बंदोबस्त था इसे 1903 में कीर्ति शाह ने करवाया और पांचवा और अंतिम भूमि बंदोबस्त 1924 में नरेंद्र शाह के द्वारा द्वारा किया गया। तो ये पांचों भूमि बंदोबस्त हैं टिहरी के। रवाई परगना को टिहरी में किस वर्ष शामिल किया गया? तो रवाई परगने को टिहरी में किस वर्ष शामिल किया? 1824 में इसको टिहरी रियासत में शामिल किया गया। टिहरी राजभवन पुराना दरबार का निर्माण किसने करवाया था? तो यह निर्माण 1848 में सुदर्शन शाह ने करवाया था, ठीक है। ये पुराना दरबार था। अगर नया दरबार पूछेगा, नया दरबार का निर्माण कीर्ति शाह ने करवाया था।
प्रसिद्ध चित्रकार चैतू और माणकू किसके दरबार में रहते थे? ये जो आपके चित्रकार हैं चैतू और माणकू, ये सुदर्शन शाह के दरबार में रहते थे। सात खंडों में सभासार नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो सात खंडों में लिखी है सभासार, ये जो ग्रंथ है इसकी रचना सुदर्शन शाह ने करी, सूरत कवि के नाम से करी। कितने खंडों में लिखी है? सात खंडों में। कब रचना करी? 1828 में। तो इसको लेकर एक प्रश्न पेपर में पूछा जा चुका है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये जो रचना है सभासार, ये सूरत कवि के नाम से करी थी और ब्रज भाषा में यह लिखी गई है। जौनसार में मौण मेले की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो जौनसार में मौण मेले की शुरुआत यहाँ सुदर्शन शाह के द्वारा ही की गई थी। 1840 में विल्सन को भूमि पट्टे पर दी थी। किसने दी थी? यहाँ पर सुदर्शन शाह ने दी थी, ठीक है। अंग्रेजों की सहायता से गद्दी पर बैठा था। तो देखिए अंग्रेजों की सहायता से गद्दी पर बैठने वाला पंवार शासक कौन था? तो वो थे आपके भवानी शाह। कहा जाता है अठारह सौ उनसठ में जैसे ही यहाँ पे सुदर्शन शाह की मृत्यु होती है, इनका सौतेला भाई जिसका नाम था शेरशाह, वो गद्दी पर बैठ जाता है, ठीक है। शेरशाह को राजा नहीं बनाना चाहती थी जनता, राजा बनाना चाहती थी भवानी शाह को। यहाँ पे हस्तक्षेप करता है हेनरी रैमजे और वो शेरशाह को गद्दी से हटाकर बैठा किसको देता है? भवानी शाह को, ठीक है। भवानी शाह का राज्याभिषेक होता है 15 अक्टूबर अठारह सौ उनसठ को, यह आपको ध्यान रखना है। रैमजे ने किस वर्ष टिहरी में 12 आना बीसी भूमि बंदोबस्त व्यवस्था को लागू किया था? तो टिहरी के अंदर ये जो भूमि व्यवस्था थी 12 आना बीसी, इसको लागू किया था रैमजे ने 1861 में। देवप्रयाग में संस्कृत हिंदी पाठशाला किसने खोली थी? तो देवप्रयाग के अंदर संस्कृत हिंदी पाठशाला इसकी शुरुआत करी थी यहाँ पे भवानी शाह ने अठारह सौ बासठ के अंदर, ठीक है। टिहरी में प्रथम अंग्रेजी स्कूल किसके द्वारा खोला गया था? तो टिहरी के अंदर जो पहला अंग्रेजी स्कूल खोला गया यह प्रताप शाह ने खोला, अठारह सौ तिरासी में खोला, यह आपको ध्यान रखना है। टिहरी के अंदर अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत भी किसने करवाई थी? प्रताप शाह ने ही करवाई थी। प्रताप जूनियर हाई स्कूल का निर्माण भी किसने करवाया था? प्रताप शाह ने करवाया था। आगे आएगा कीर्ति शाह, वो इस जूनियर हाई स्कूल को हाई स्कूल कर देगा, ठीक है। तो पूछा जाता है प्रताप हाई स्कूल किसने बनाया? कीर्ति शाह ने। फिर आएगा नरेंद्र शाह, वो इस हाई स्कूल को, जो प्रताप हाई स्कूल है, इसे प्रताप इंटरमीडिएट स्कूल कर देगा, वो कौन करेगा? नरेंद्र शाह। टिहरी में पुलिस विभाग की स्थापना किसने करी थी? तो टिहरी के अंदर पुलिस विभाग की स्थापना किसके द्वारा की गई? ये की गई प्रताप शाह के द्वारा। प्रताप टिहरी में खैण, पाला और बिशाह प्रथा का अंत किसने किया? ये कुछ प्रथाएं थी जो टिहरी में प्रचलन थी और इनको प्रतिबंधित किया, इनका अंत किया प्रताप शाह ने। प्रताप शाह द्वारा प्रताप नगर की स्थापना कब की गई? तो प्रताप नगर की स्थापना प्रताप शाह ने करी। अपने नाम से राजधानी बनाने वाला पहला पंवार शासक है और ये इसने 1877 में बनाई। प्रताप नगर की अगर मैं बात करूं, इसका पूर्व नाम की बात करूं तो डांगधार इसका पुराना नाम था, ठीक है।
टिहरी में पहला खैराती दवाखाना किसने खोला था? तो टिहरी के अंदर जो पहला खैराती दवाखाना खोला गया यह प्रताप शाह के द्वारा 1876 में खोला गया था। ठीक है, प्रताप शाह ने टिहरी को कितनी पट्टियों में विभाजित किया था? प्रताप शाह ने पूरी टिहरी को 22 पट्टियों में बांट दिया था। मजदूरों से संबंधित ढांडक विद्रोह को किसके शासनकाल में हुआ? तो देखिए जो मजदूरों से संबंधित विद्रोह है ढांडक विद्रोह, ये प्रताप शाह के शासनकाल में ही हुआ था। ठीक है, कीर्ति शाह की संरक्षिका कौन थी? तो कीर्ति शाह की संरक्षिका थी माता गुलेरिया। ठीक है, माता गुलेरिया किसकी संरक्षिका थी? कीर्ति शाह की। टिहरी में प्रताप हाई स्कूल की स्थापना किसने करी? तो ये करी थी कीर्ति शाह ने अठारह सौ इक्यानवे में। ठीक है, वही प्रताप जूनियर स्कूल है जिसको प्रताप शाह ने बनाया। हाई स्कूल का पूछेगा तो कीर्ति शाह ने। स्वामी रामतीर्थ किस वर्ष टिहरी में आए थे? ठीक है, स्वामी रामतीर्थ टिहरी में आए 1902 में। उस समय शासन चल रहा है कीर्ति शाह का। कीर्ति शाह ने इनके लिए एक भवन का निर्माण करवाया टिहरी के अंदर, जिसे गोल कोठी कहा जाता है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। स्वामी रामतीर्थ ने किस वर्ष भिलंगना में जल समाधि ले ली थी? तो भिलंगना में इन्होंने जल समाधि ली 1906 में। ठीक है, जब ये यहाँ पे आए टिहरी के अंदर, उसके बाद इनको कीर्ति शाह के द्वारा जापान के धर्म सम्मेलन में भी भेजा गया था। ठीक है, पूछा जा सकता है। इन्होंने समाधि कहाँ ली? भिलंगना में ली 1906 में। कीर्ति शाह की तारीफ किस वॉइसरॉय ने करी थी? तो देखिए उस समय भारत के वॉइसरॉय थे लॉर्ड लैंसडाउन। अठारह सौ बयानवे का समय था और लॉर्ड लैंसडाउन ने यह तारीफ करी सभी राजाओं के सामने, जो उस समय दूसरे राजा वहां पे उपस्थित थे, कि आपको कीर्ति शाह को अपना आदर्श बनाना चाहिए। तो ये किसने कहा था? कीर्ति शाह की तारीफ किसने करी थी? लॉर्ड लैंसडाउन ने। कीर्ति नगर का पुराना नाम क्या था? तो कीर्ति नगर की स्थापना कीर्ति शाह करते हैं और इसका पुराना नाम था बिलौली गांव। कीर्ति नगर की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में की जाती है। टिहरी में किसान कल्याण बैंक की स्थापना किसने की थी? तो टिहरी के अंदर जो किसान कल्याण बैंक है इसकी स्थापना कीर्ति शाह ने ही करवाई थी और टिहरी में वैधशाला का निर्माण भी कीर्ति शाह ने करवाया था। ठीक है, टिहरी के अंदर बिजली लाने का श्रेय किसको जाता है? तो ये श्रेय भी कीर्ति शाह को जाता है। कीर्ति शाह ने टिहरी घंटाघर का निर्माण कब करवाया था? तो कीर्ति शाह ने टिहरी घंटाघर जो है, टिहरी के अंदर जो घंटाघर है जिसकी लंबाई है 110 मीटर, इसका निर्माण अठारह सौ सत्तानवे में करवाया था। टिहरी में पहले मदरसे का निर्माण किसने करवाया? तो यह निर्माण भी कीर्ति शाह ने ही करवाया था। ठीक है, टिहरी में पीडब्ल्यूडी विभाग की स्थापना किसने करी? तो ये स्थापना भी कीर्ति शाह ने करी थी। किस वर्ष इंग्लैंड में कीर्ति शाह को 11 तोपों की सलामी दी गई? तो वर्ष 1900 का था। उस समय कीर्ति शाह इंग्लैंड दौरे पे गए और वहां पे इनको 11 तोपों की सलामी दी गई थी। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अंग्रेजों के द्वारा कीर्ति शाह को नाइट कमांडर की उपाधि भी दी गई थी 1901 में। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
कीर्ति शाह ने हिबेट संस्कृत जहां पे पाठशाला की स्थापना कब करी? तो हिबेट संस्कृत पाठशाला की स्थापना कीर्ति शाह के द्वारा 1909 में करी गई थी, ठीक है। इंपीरियल सफरमैन नामक सेना किसने बनाई? तो इंपीरियल सफरमैन नामक जो ये सेना है इसका गठन भी कीर्ति शाह ने किया था। टिहरी में महिला अस्पताल जच्चा बच्चा केंद्र की स्थापना किसने करी? ये स्थापना भी कीर्ति शाह ने करी थी। कीर्ति शाह द्वारा कैंपबेल बोर्डिंग हाउस की स्थापना कब की गई? तो ये स्थापना कीर्ति शाह ने करी 1907 में। पंवार वंश का महर्षि किसे कहा जाता है? तो पंवार वंश का महर्षि कीर्ति शाह को कहा जाता है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, भक्त दर्शन ने कीर्ति शाह को राजश्री कहा है, ठीक है। तो राजश्री कीर्ति शाह को किसने कहा? भक्त दर्शन ने। इसके अलावा इनको महर्षि भी कहा जाता है। किस पंवार शासक ने नवरात्रों में झोटा मारने की प्रथा समाप्त करी थी? कीर्ति शाह ने करी थी। कीर्ति शाह ने ही टिहरी के अंदर से जो बड़ा बेगार प्रथा है इसको भी समाप्त किया था। कीर्ति शाह की तुलना अकबर से की जाती है, ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है हमारे उनसठवें राजा के बारे में, नरेंद्र शाह। राजमाता नेपालिया किसकी संरक्षिका थी? तो जो नेपालिया थी ये आपके नरेंद्र शाह की संरक्षिका थी। इनको लेके क्या-क्या प्रश्न बनते हैं उनको देखते हैं। किस वर्ष टिहरी में पहली बार प्रथम जनगणना हुई थी? तो टिहरी के अंदर जो पहली जनगणना हुई वो नरेंद्र शाह के शासनकाल में हुई 1921 में, ठीक है। टिहरी का अंतिम भूमि बंदोबस्त, इसके बारे में हमने पढ़ा था कि टिहरी का जो अंतिम भूमि बंदोबस्त था ये 1924 में होता है, नरेंद्र शाह इसको करवाते हैं। नरेंद्र नगर का पुराना नाम क्या है? तो नरेंद्र नगर का पुराना नाम था ओढ़ा तली, ठीक है। नरेंद्र नगर की स्थापना 1921 में की गई और 1925 में नरेंद्र नगर को पंवार वंश की राजधानी बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है प्रताप इंटरमीडिएट कॉलेज की स्थापना किसने करी? तो ये वही कॉलेज है, अगर इंटरमीडिएट पूछेगा तो ये नरेंद्र शाह ने करी थी, ठीक है। इसके अलावा नरेंद्र शाह ने उस समय जो युवा थे तो युवाओं को प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए इन्होंने जर्मनी में भी भेजा था। उत्तराखंड का जनरल डायर किसे कहा जाता है? उत्तराखंड का जनरल डायर चक्रधर जुयाल को कहा जाता है, ठीक है। चक्रधर जुयाल के ही टाइम पे जो उस समय, उस समय शासन कौन था? शासन थे नरेंद्र शाह, ठीक है। शासक कौन थे? नरेंद्र शाह थे। चक्रधर जुयाल नरेंद्र शाह का दीवान था और इसी ने, चक्रधर जुयाल ने 30 मई 1930 को गोलियां चलवा दी थी तिलाड़ी मैदान में, ठीक है, जिसको हम तिलाड़ी कांड कहते हैं। चलिए, उस समय जब इस तिलाड़ी कांड हुआ टिहरी के अंदर, नरेंद्र शाह उस समय यूरोप दौरे पे थे, ठीक है। और जब सूर्यदेव सुमन यहाँ पे शहीद हुए उस समय कीर्ति जो नरेंद्र शाह थे ये मुंबई दौरे पे थे, ठीक है। तो दोनों ही अवसरों पर कीर्ति नरेंद्र शाह आपके टिहरी में मौजूद नहीं थे। नरेंद्र शाह द्वारा टिहरी हाईकोर्ट की स्थापना कब की गई? तो नरेंद्र शाह ने टिहरी हाईकोर्ट की स्थापना करी 1938 में। टिहरी प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? टिहरी प्रजामंडल की स्थापना 23 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस में हुई, देहरादून में इसकी स्थापना की गई और किसके प्रयासों से की गई? श्रीदेव सुमन के प्रयासों से की गई।
टिहरी में कन्या पाठशाला की स्थापना कब की गई? तो टिहरी के अंदर अगर पूछेगा कन्या पाठशाला की स्थापना तो ये करी 1942 में नरेंद्र शाह ने। इसके अलावा नरेंद्र शाह ने जो आपका बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है उसको एक लाख रुपए भी दिए थे उस समय, कब? 1933 में अपने पिता कीर्ति शाह की स्मृति में। टिहरी में डोरी पैमाइश भू व्यवस्था किसने शुरू करवाई थी? तो टिहरी के अंदर डोरी पैमाइश भू व्यवस्था को शुरू कराने का जो श्रेय जाता है ये नरेंद्र शाह को ही जाता है। अंतिम पंवार शासक कौन थे? तो पंवार वंश के अंतिम शासक थे मानवेंद्र शाह। ये आपको ध्यान रखना है। 1946 में ये राजा बने, उन्नीस सौ उनपचास तक ये राजा रहे। उनपचास तक इसीलिए रहे क्योंकि उनपचास में ही टिहरी का विलय हो जाता है भारत में। टिहरी में सकलाना विद्रोह कब हुआ? टिहरी में सकलाना विद्रोह हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। दो विद्रोह हैं महत्वपूर्ण, एक है सकलाना विद्रोह जो सैंतालीस में हुआ, एक है आपका कीर्तिनगर विद्रोह जो कि आपका अड़तालीस में हुआ, ठीक है। मानवेंद्र शाह को लेकर एक और प्रश्न बनता है, क्योंकि ये अंतिम राजा हैं तो इनका राज्य अभिषेक कब हुआ? तो इनका राज्याभिषेक हुआ पांच अक्टूबर उन्नीस सौ छियालीस को, ठीक है। टिहरी में शांति रक्षा अधिनियम कब बना? तो टिहरी में शांति रक्षा अधिनियम ये बना आपका 1948 में। टिहरी रियासत का भारत में विलय कब किया गया? तो टिहरी रियासत का भारत में विलय किया गया आपका 1 अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को। डेट सहित आपको इसको याद रखना है यहाँ पे कि टिहरी रियासत का विलय भारत में कर दिया गया। मानवेंद्र शाह अंतिम नरेश थे पंवार वंश के, इनकी मृत्यु कब हुई? तो हाल ही में 5 जनवरी 2017 इनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। पंवार वंश राजाओं की कुल देवी कौन थी? अब कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं पंवार वंश को लेकर, छोटे थोड़े बहुत क्वेश्चन है, इनको देख लेते हैं। पंवार राजाओं की जो कुल देवी थी ये है आपकी राज राजेश्वरी देवी, ठीक है। पंवार काल में राज्य का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो पंवार काल में जो राज्य का सर्वोच्च अधिकारी होता था उसे मुख्तार कहा जाता था, ठीक है। परगने का सैनिक शासक कौन होता था? तो पंवार काल में जो परगना होता था उसका जो सैनिक शासक होता था उसे फौजदार कहा जाता था, ठीक है। राजधानी की सुरक्षा की जिम्मेदारी किसकी होती थी? तो पंवार काल में राजधानी की सुरक्षा की जिम्मेदारी गोलदार की होती थी। ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सुदर्शन शाह के काल में राज्य को कितने परगनों में बांटा गया था? तो सुदर्शन शाह के काल में राज्य को चार परगनों में बांटा गया था, जिनको थाना कहा जाता था, ठीक है, थाना, चार थाना। और आज का अंतिम प्रश्न, टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब की गई? तो टिहरी के अंदर रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना 1934 में नरेंद्र शाह के शासनकाल में की गई। तो फ्रेंड्स ये था हमारा पूरा पंवार वंश, हमने यहाँ पे देखा। वीडियो जितना मैंने सोचा था उससे थोड़ी लंबी हो गई है, ठीक है, लेकिन कोई नहीं, लेकिन आपने अगर इस वीडियो को पूरा अच्छे से देखा तो आपका जो पूरे आपके क्वेश्चन वाइज हैं, बस आपको ये पढ़ने की जरूरत है, आपका पूरा पंवार वंश कवर हो जाएगा। इन्हीं क्वेश्चन में आपका पूरा पंवार वंश यहाँ पे कंप्लीट हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करना, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना, और साथ ही कमेंट आ रहा है काफ़ी कंप्यूटर को लेकर के, तो फ्रेंड्स आने वाले दो से तीन दिन के अंदर आपकी कंप्यूटर की वीडियो आ जाएगी। आप अपना जो आपके अदर सब्जेक्ट्स हैं उनको कवर कीजिए। कंप्यूटर आपको मैं इतने अच्छे से पढ़ाऊंगा, सारे पॉइंट मैं आपको एक जगह पर दूंगा, आपको कंप्यूटर अच्छे से कवर हो जाएगा।
आप आराम से भी अपनी पढ़ाई कीजिए, दो से तीन दिन के अंदर अंदर यानी कि 25 से पहले पहले ही आपकी कंप्यूटर की वीडियो आ जाएगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और साथ ही कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you friends.